नमस्कार गुट्टी की पोर्तली यूट्यूब में आपका हार्तिक स्वागत है आज मैं आपके लिए कुरोशिय से बनी बूट में, कैप में या फ्रॉक में डालने वाली सिंपल सी डोरी और लटकन का वीडियो लेकर आई हूँ अगर आपको क्रोशिय में केवल चेन बनानी आती है तो भी आप बहुत आसानी से इस क्रोशिय की चेन को बना सकते हो, डोरी को बना सकते हो तो आए हम अपनी डोरी बनानी शुरू करते हैं बेपी बूटिस के लिए कोशी के डोरी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक सिंपल सी नौट लगाने के बाद इन में से किसी भी एक थागे को हम खीच लेंगे अब हम क्रोशिय पर अपने लूप को लेते हुए इसको टाइट कर लेंगे जो हमारा वेस्ट थाखा है उसको मैंने नीचे कर लिया है और चिस थाखे से हमने डोरी बनानी है उसको मैंने उपर कर लिया है मल्टी कलर का धागा मेर पास ग्रोशिय पर है तो हम क्रीम कलर के धागे से एक चेन बना लेंगे इसको छोड़ देंगे और मल्टी कलर के धागे से एक चेन बना लेंगे मल्टी कलर का धागा बैक साइड पे छोड़ेंगे और क्रीम कलर के धागे से इस क्रीम कलर के धागे को हलका सा खींचते हुए फिर हम आगे वाला एक फंदा क्रीम कलर के धागे को आगे की और छोड़ेंगे और मल्टी कलर के धागे को हलका सा खींचते हुए एक चेन बना लेंगे मल्टी कलर का धागा पीछे छोड़ेंगे वाइट कलर के धागे को हलका सा खींचते हुए एक चेन बना लेंगे क्रीम कलर का धागा आगे और मट्टी कलर के धागे को पहले हलका सा खिंचेंगे खिंचने के बाद एक चेन बनाएंगे मट्टी कलर का धागा बैक में और क्रीम कलर के धागे को यहां से देखे हलका सा खिंचते हुए एक चेन बना लेंगे चेन बनने शुर हो गई है और नजर आनी लग गई है सिरफ चेन बनाने के दो ही स्टेप हैं एक बार मटी कलर से हलका सा खींचते हुए एक चेन बना लेंगे और धागे को पीछे छोड़ेंगे और एक बार क्रीम कलर के धागे को हलका सा खींचते हुए एक चेन बनाने के बाद धागे को आगे की तरफ रखेंगे बिल्कुल इसी तरहा से बनाते हुए हम अपनी पहले 16 इंच लंबी चेन बना लें फिर हम इसके उपर अपने डोरी में लटकन लगाएंगे 16-17 इंच लंबी डोरी बनाने के बाद मैंने तोन धागो को यहां से काट दिया है और इस चेन को मैं ऐसे खींच दूँगे तो हमारा यहां पर चेन अपने आप बंद हो जाएगे अब हम सिरफ इसकी लटकन बनाएंगे एक लटकन मैंने बना रखी है और इसके साथ अटेच भी करी हुई है दूसरी लटकन मैं आपके सामने बनाओंगे डोरी बनकर बिल्कुल तियार हो गई है आप देख सकते हैं यह डोरी कितनी सुंदर बनकर आई है कि वर चीन से ही मैंने इस डोरी को बनाया है और एक डोरी की लंबाई कंप्लीट करने पर और एक लटकन लगाने के बाद सबसे पहले हम अपनी इस डोरी को अपनी बेबी बूटिस में डालेंगे यहां पेक हलकी सी नौट लगा लेंगे बिल्कुल हलकी सी लगानी है फिर हम इसको खोल देंगे और इसको हम क्रोशे की मदद से अपनी बेबी बूटिस में डालेंगे जी जो हमारी डोरी है बैक साइड से हमीशा बाहर की तरफ आनी चाहिए मैंने जाली इस तरीके से सेट करी है कि यह हमारी डोरी बैक साइड से बाहर की तरफ आएगी एक साइड की लटकन लगाने के बाद इसमें बूट में डोरी डालने के बाद अब हम इसमें लटकन लगाएंगे इस साइड और इसको खोल लेंगे लटकन लगाने के लिए यहां से स्टार्ट करते हुए तस बार हम अपने धागे को उंगली पर लपेटेंगे एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नू तस इसको हम उंगली से नहीं निकाल लेंगे अपनी इस धागे को यहीं से ही अंदर कर लेंगे और यहां पर हम इसको इस धागे के साथ आपस में जोड़ देंगे पक्का जोड़ेंगे दूनों धागों को हम नीचे के तरफ लेंगे और यह जो वाइट कलर का क्रीम कलर का धागा है इसको मैं अंदर कर दूँगे इसको यहां से हम बांद देंगे दो या तीन बार लपीटने के बाद हम इसको यहां पर अच्छे से पक्का करतेंगे इसको यहां से इसका अबाद हम इसको यहां से इसकाद सेंटर से भी हम इसको इस तरीके से कटेंगे जो हमारी दूसरी लटकन है इसको इसके साथ बिलकूल बराबर करते हुए हम यहां पर अपनी लटकन को काटेंगे दूरी और लटकन बनकर बिलकूल त्यार है इसको बूट में कैसे डालना है यह भी मैंने आपको बताया है दूरी और लटकन बनकर बिलकूल त्यार है अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें कमेंट्स करें अगर बहुत अच्छा लगा हो और यूस्फूल लगा हो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें जलती ही मिलेंगे गुट्टी की पोटली में एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहिए गुट्टी की पोटली नमस्कार धन्यवाद